So guys आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आप भी एक यूट्यूबर हो, आप You tube life और प्लस अपनी study की लाइफ को मैनेज नहीं कर पा रहे हो, अगर आप इतनी प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हो कि आपकी वीडियो शूट नहीं हो पा रही, आप अपनी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे हो, या फिर अगर आप YouTube पे ध्यान दे रहे हो तो यहाँ पे अपनी study पे ध्यान नहीं दे पा रहे हो, आपकी study वीक हो रही है, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो और जो शेड्यूल जो मैंने रूल्स इस वीडियो में बताया उसको सही से फॉलो करते हो तो आपकी परेशानी हमेशा के लिए हट जाने वाली है। पर इस पर आपको एक चीज़ हमेशा ध्यान देनी होगी कि जो मैं रूल्स यहाँ पे बताऊँगा, जो भी यहाँ पे शेड्यूल बताऊंगा, उसको आपको बिल्कुल फॉलो करना होगा, जो कि आपके लिए इम्पॉसिबल है। तो उसका इम्पॉसिबल का भी मैंने सॉल्यूशन इस वीडियो में दिया हुआ है, तो इसको लास्ट तक आपको देखना हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं, अगर एक यूट्यूबर होता है तो उसके पास दो काम होते हैं, या तो वो पूरा यूट्यूब अपना संभालता है, ठीक है, या तो फिर अपना जो बैकिंग में जो study करता है या फिर कहीं वर्क करता है उसको संभालता है। और कुछ लोग क्या होते हैं कि यूट्यूब प्लस study दोनों संभालते हैं, कुछ लोग वर्क करते हैं तो यूट्यूब प्लस वर्क संभालते हैं, ठीक है। तो अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हो या फिर आप स्कूल जाते हो, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हो, तो आप अगर study manage करना चाहते हो प्लस यूट्यूब को भी मैनेज करना चाहते हो, तब ये वीडियो आपके लिए है। आप सबसे पहले समझते हैं कि यहाँ पे दिक्कत क्या आती है। हम लोग अगर आप कोई भी चीज़ करने जा रहे हो तो सबसे पहले उसका आप एक शेड्यूल बना लो। शेड्यूल बनाना कठिन नहीं होता, ये तो आप मैं अभी बता रहा हूँ, आप मैं अपना शेड्यूल खुद बताऊंगा कि मैं अपना शेड्यूल कैसे मैनेज करता हूँ, तो आप भी बना लोगे, पर उसको आप मैनेज नहीं कर पाओगे क्योंकि आपने जिस टाइम पे जो काम करने के लिए वहाँ पे लिखा हुआ है उस टाइम आप दूसरा काम करने लगोगे। आपने नेट खोला, आप ऑनलाइन आए हो तो आपको व्हाट्सएप पे आप पहुँच जाओगे, कहीं कहीं इंस्टाग्राम पे पहुँच जाओगे, कहीं यूट्यूब पे पहुँच जाओगे, वहाँ वीडियो देखने लगोगे, गाने सुनने लगोगे, चैटिंग करने लगोगे, दोस्तों के साथ आपका टाइम इधर इधर वेस्ट हो जाएगा और आप जो काम करने वाले थे आपका उधर से फोकस हट जाएगा। तो ये दिक्कत आती है। शेड्यूल बनाना कठिन नहीं है, पर वहाँ पर टाइम को हम लोग जिस हिसाब से मैनेज करना है वो कर नहीं पाते हैं। इधर उधर हमारा माइंड भागता है, हमारे माइंड की आदत ही ऐसी होती है कि जिस चीज़ में मज़े ज़्यादा आते हैं वो उस तरह भागता है, पर जो हम लोग का कैरियर है उसमें हम लोग का मज़ा कम दिखता है, हम लोग की लाइफ कम दिखती है। तो इस बात को आपको समझना होगा कि आपको अपने मन को स्थिर करना होगा। और सबसे पहले मैं अपना शेड्यूल बताता हूँ, मैं अपना जो शेड्यूल बताऊँ उसको फेरबदल करके आपको अपना शेड्यूल बताना होगा, क्योंकि मैं नहीं जानता हूँ कि आप कॉलेज किस टाइम जाते हो, कोचिंग किस टाइम जाते हो, आप क्या टाइम किस टाइम करते हो। पर सबसे पहले एक बात आप जान लो कि अगर आप यूट्यूब लाइफ संभाल रहे हो और प्लस study भी कर रहे हो तो आपको सुबह चार बजे या पाँच बजे उठ ही जाना है। अगर आप कुछ भी करते हो, कितना भी, आपको रात के दस या ग्यारह बजे सोना है और सुबह चार बजे नहीं तो साढ़े चार पाँच तक आपको हर हालत में उठ जाना है। अब मान लीजिए आप सुबह चार बजे उठते हो और रात के आप ग्यारह बजे तक सोते हो तो आपके पास सत्रह अठारह घंटे होते हैं। अब आपको इसको किस टाइप में किस टाइम में डिवाइड करना है वो आप समझ लीजिए, क्योंकि मुझे नहीं मालूम है कि आपका कॉलेज किस टाइम पे है, कोचिंग किस टाइम पे है। तो आपको इस हिसाब से डिवाइड करना होगा कि मेरा इतना टाइम इस टाइम जा रहा है और मैं इतना टाइम फ्री हूँ। आप जो फ्री हो उस टाइम में मैं आपको बताता हूँ क्या करना होगा। सबसे पहले देख लेते हैं कि हम लोग अगर यूट्यूब वीडियो बनाते हैं तो उसमें हम लोग को क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं। सबसे पहले टॉपिक फाइंड करना होता है, फिर वीडियो की शूटिंग करनी होती है, ठीक है, फिर एडिटिंग करनी होती है, फिर थंबनेल बनानी होती है। अब सबसे ज़्यादा मेहनत किन चीज़ों में लगती है और सबसे ज़्यादा टाइम किन चीज़ों में लगता है? टॉपिक फाइंड करने में प्लस एडिटिंग करने में।
शूटिंग करने में और यहाँ पे थंबनेल बनाने में थोड़ा सा कम टाइम लगता है, पर यहाँ पे एडिटिंग में आपको बहुत ध्यान देना होता है और टॉपिक जल्दी मिलते नहीं तो टॉपिक फाइंड करने में बहुत ज़्यादा टाइम होता है। चलिए अब हम लोग टाइम के हिसाब से इसको डिवाइड कर लेते हैं, जिससे हम लोग का टाइम और ज़्यादा बचे और हम लोग बिल्कुल टाइम के हिसाब से मैनेज कर पाएँ। मान लीजिए मैंने आपको पूरा टॉपिक फाइंड करने के लिए पूरा एक घंटा दे दिया, आप एक घंटे में टॉपिक कैसे फाइंड करोगे? मैं अगर आप कहोगे तो इस वीडियो पे लाइक ज़्यादा आएंगे तो एक प्रॉपरली वीडियो बना दूंगा जिसमें आप बिल्कुल समझ जाओगे। फिर भी मैं यहाँ पे हिंट में समझा देता हूँ कि ये देखो कि आप किस टाइप के यूट्यूबर हो, आपके जितने भी आपके टाइप के यूट्यूबर हैं उनकी वीडियोस पे वॉच करो, चैनल पे जाओ, देखो इन्होंने किस टाइप की वीडियो डाली, इस समय किस टाइप की वीडियो डाल रहे हैं। फिर उनके थोड़ा कमेंट सेक्शन पे नज़र मारो कि यहाँ पे जनता क्या कह रही है, पब्लिक क्या देखना चाह रही है। फिर सबसे पहले एक चीज़ ध्यान दो कि ये लोग जो बना रहे हैं मैं इससे कुछ हट के बनाने की कोशिश करूँ, कोई ऐसी वीडियो बनाऊँ जो आवश्यक हो पर अभी तक बनी ना हो, मतलब वो ज़रूरी हो पर अभी तक यूट्यूब पे हो ना, कोई भी बनाया ना हो। तो ये कहने के लिए आसान होता है, मैं जानता हूँ, पर अगर आप रोज़ रोज़ कुछ सोचने की कोशिश करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपके दिमाग में आइडियाज़ आने लगेंगे और आप किसी की कॉपी ना करके खुद के अपने आइडिया जनरेट करके वीडियो बना पाओगे। तो मैंने एक घंटा आपको दिया, अब आप एक घंटे में आपको चारों तरफ सोशल मीडिया में, यूट्यूब में, अपने जैसे कैटेगरी में जितने भी यूट्यूबर्स हैं सब पे नज़र मारो और एक अच्छा सा टॉपिक फाइंड कर लो और खुद पे विश्वास रखो कि मैंने जो सोचा है, मैं जिस टॉपिक पे वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट सही है। क्योंकि डाउट बहुत आते हैं कि मैं गलत ना बना दूँ, मैं ये ना करूँ, मैं वो ना करूँ, फिर उसको आपको बनाना है तो बनाना है। अब आपका टॉपिक यहाँ पे आपको मिल चुका है, आप काम बचते हैं आपके एडिटिंग के, शूटिंग के, थंबनेल मेकिंग के। तो आप सबसे ज़्यादा आप ये ध्यान दीजिए कि इन तीनों में सबसे ज़्यादा समय किस में लगेगा, आपकी एडिटिंग में। तो आपको एडिटिंग उस समय करनी जिस समय आप रिलीफ में बैठे हो, आपका माइंड सही से काम कर रहा हो, प्लस आप थके ना हो, तब आप एडिटिंग आप आराम से कर सकते हो। रही बात शूटिंग की, अब मैं यहाँ पे एक घंटा अगर मैंने टॉपिक फाइंड करने के लिए दिया है तो शूटिंग मतलब वीडियो को शूट करने में आपको तीस मिनट तो मैं दूंगा, क्योंकि प्रॉपरली अगर किसी वीडियो को आप एक्सप्लेन करते हो, आप अच्छे से बनाते हो तो तीस मिनट तो लग ही जाते हैं वीडियो शूटिंग में, ठीक है। उसके बाद आपको थंबनेल मेकिंग में भी तीस से चालीस मिनट देने होंगे, क्योंकि आप अगर दस पंद्रह मिनट में बना के लगा देते हो तो आपकी लाख वीडियो अच्छी होगी, फिर भी आपकी वीडियो नहीं चलने वाली है। क्योंकि मेन काम होता है थंबनेल का, थंबनेल ही अट्रैक्शन देती है, थंबनेल ही मतलब क्लिक लाती है, और जितना क्लिक आएगा उसी हिसाब से आपकी वीडियो की ग्रोथ लेवल बढ़ती है। तो आपको थंबनेल में बिल्कुल भी कोताही नहीं करनी, तीस से चालीस मिनट आराम से देने, एक एक चीज़ देख के, एक एक चीज़ बॉर्डर लाइन सब देख के आपको अच्छे से थंबनेल बनानी होगी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने तीस तीस मिनट डिवाइड कर दिया और एक घंटा मैं एडिटिंग को दूंगा। तो अब आप वीडियो को शूटिंग जब करिए, मान लीजिए आप सुबह उठ चुके हो तो सबसे पहले मेडिटेशन कीजिए। अब मैंने मेडिटेशन क्यों कहा, क्योंकि इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ यूट्यूब लाइफ के लिए, study लाइफ के लिए, पर मेडिटेशन ज़रूरी है आपको अपने दिमाग पर काबू पाने के लिए। अगर आप अपने माइंड पे अपना कंट्रोल नहीं रख पाते हो तो आप मैनेज नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप कहीं पे भी जा रहे हो, मान लीजिए आपने मोबाइल खोला, आप गेम खेलने लगे, आपने मोबाइल खोला, आप दोस्तों से चैटिंग करने लगे, इंस्टाग्राम पर चले गए, फेसबुक पर चले गए, यूट्यूब पर वीडियो देखने लगे, गाने सुनने लगे। तो आपको अपने विचारों पर, आपको अपने माइंड पर कंट्रोल रखना होगा कि मैं जो करने आया हूँ मुझे पहले वो करना है, फिर मेरा जो टाइम बचेगा तब मैं एंजॉय कर सकता हूँ।
हर चीज़ का मेरे पास टाइम टेबल है, मेरे पास जब फ्री टाइम होगा तब मैं ये इंजॉयबल काम करूँगा। तो यहाँ पे आपको माइंड कंट्रोल के लिए मेडिटेशन करना होगा। फिर आपको स्नान ध्यान करने के बाद में आपका पास मान लीजिए चार से पाँच के बीच में आपने ये सारा काम कर लिया, अब पाँच से छः एक घंटा आपको मिला, उस एक घंटे में तीस मिनट में आपको अपनी वीडियो शूट कर लेनी होगी और हो सके तो उसी तीस मिनट में आप अपना थंबनेल भी बना लीजिए। अब आपका टॉपिक फाइंड हो गया, आपकी वीडियो शूट हो गई, आपकी थंबनेल मेकिंग हो गई। अब आपको करना है एडिटिंग। आपको एडिटिंग के लिए वो टाइम निकालना होगा जिस टाइम आप बिल्कुल माइंडली शांत होते हो, आप खुश होते हो, आपको लगता है कि अभी मेरे पास टाइम है, मैं कर सकता हूँ। वो मेरे को नहीं मालूम कि आपके पास किस टाइम आपको इतना फ्री, इतना रिलीफ महसूस होता है, तो आप उस टाइम एडिटिंग करोगे तो और अच्छे से कर पाओगे और दिमाग से कर पाओगे। आपने सारा काम कंप्लीट कर लिया। अब अपलोडिंग में और एसईओ में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि जो यूट्यूबर धीरे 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 करते रहते हैं तो उनको इतना अंदाजा हो जाता है कि एसईओ कैसे करना है, उतना आप कर सकते हो। तो ये है कि आपको तीन साढ़े तीन चार घंटे आपको लगते हैं सब कुछ मिला के, आपको टॉपिक फाइंड करने में, एडिटिंग में, सब कुछ, स्क्रिप्टिंग कभी कभी करनी होती है, तो आपको सब कुछ मिला के तीन घंटे साढ़े तीन घंटे आपको लग जाते हैं वीडियो बनाने में। अब आपको ये चीज़ ध्यान देनी कि आपको इस तीन साढ़े तीन घंटे आपको पूरे अठारह घंटे के बीच में किस टाइम निकालना है। आपको निकालना तो पड़ेगा, क्योंकि अगर आपकी लाइफ आपको अभी से बनानी है, आगे चल के आपको कुछ करना है, लोगों के तरीके ठोकरें नहीं खानी है, बेरोजगारी में अपनी लिस्ट में अपना नाम नहीं देखना है, खुद सेल्फ डिपेंड खड़े हो खड़े होकर अपने माता पिता का नाम रोशन करना है, तो आपको तीन साढ़े तीन चार घंटे आपको निकालने पड़ेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे अब आप ये चेक कीजिए कि मैं जो शेड्यूल बता रहा हूँ उस हिसाब से आप अपना शेड्यूल कैसे बना सकते हो और उसको बनाइए और प्लस मेडिटेशन करिए जिससे माइंड आपका कंट्रोल हो, आप इधर उधर मत भागिए और आपको जो काम करना है उस पर आप फोकस कीजिए। और जिस दिन आप अपनी एक वीडियो अपलोड कर देते हो आपके मन में एक खुशी मिलती है कि हाँ आज मैंने अपना काम पूरा कंप्लीट किया, मेरा पूरा शेड्यूल अच्छे से रहा। और उसके बाद में आपकी पूरे अठारह घंटे की में तीन साढ़े तीन घंटे निकल चुके हैं। study के लिए पूरे आपके पास सोलह सत्रह घंटे आपके हैं, ठीक है। मान लीजिए कुछ नहीं तो आपके पास दस घंटे तो पूरे पूरे हैं। आप खेलने के लिए निकाल दो, नहाने धोने और सब कुछ के लिए निकाल दो। आप छः घंटे मान लो, अगर छः घंटे भी आप लग के चार घंटे भी पढ़ाई कर लेते हो तब भी आपकी स्टडी लेवल ग्रोथ बढ़िया रहेगी, आपके मार्क्स भी अच्छे आएंगे, प्रेजेंटेशन भी अच्छी रहेगी दोस्तों। तो अब आपको ये देखना है कि मैं study को किस टाइम मैनेज कर रहा हूँ, यूट्यूब को किस टाइम मैनेज कर रहा हूँ। पर आपको करना क्या है कि इन दोनों के बीच में किसी तीसरे को मत आने देना, वो आएगा तो ये इसको भी बर्बाद करेगा, उसको भी बर्बाद करेगा, आपकी लाइफ को भी बर्बाद करेगा। तो अब इसी वीडियो के साथ अगर आपको कुछ मोटिवेशन मिली हो, कुछ आपको टाइम का शेड्यूल का कुछ अंदाजा लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करते जाइए, जिससे हमारा भी मोटिवेशन दोस्तों बढ़ता रहता है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जो ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगे दोस्तों। और मेरे को जाकर इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर मैं आपको नई नई इन्फॉर्मेशन एंड अपडेट्स देता रहता हूँ। लिंक है डिस्क्रिप्शन में, यूजर नेम आपको दिख रहा होगा दोस्तों। और कोई फीडबैक देना है, कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। आज की वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching friend, जय हिंद, जय भारत।